आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हम इस क्वेश्चन में दे रखा है कि एन मैरिड कपल्स हैं, ठीक है, और हर एक पर्सन क्या करता है, एक दूसरे पर्सन से हैंडशेक करता है सिर्फ एक अपने स्पाउस को छोड़ के, ठीक है। तो हर एक पर्सन एक दूसरे पर्सन के साथ हैंडशेक करेगा लेकिन अपने स्पाउस को छोड़ के। तो बोला है कि जो टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक्स हैं वो एफ एन के इक्वल है। तो हमें इस सीरीज के इनवर्स का वैल्यू बताना है, ठीक है। वो सीरीज क्या है, सीरीज है हमारी एन इक्वल टू फोर से लेके इनफाइनाइट तक का सम वन बाय एफ एन का, ठीक है, और उसका इनवर्स का वैल्यू हमें बताना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले एन मैरिड कपल्स हैं, ठीक है, एन मैरिड कपल्स, तो टोटल नंबर ऑफ पर्सन क्या हो जाएंगे, टू एन हो जाएंगे, ठीक है। तो टू एन हमारे क्या हो जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स, तो टोटल नंबर ऑफ पर्सन्स हमारे टू एन हो गए। अब देखो यहाँ पे हैंडशेक हो रहा है तो टू एन में से जब मैं कोई दो आदमी को चुनूंगा वो आपस में हैंडशेक करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा total number of handshake, two N C two अगर मैं बोलूँ तो ये टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक्स हो जाएंगे, ठीक है। तो हैंडशेक्स। अब देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन में क्या बोला है कि जो स्पाउज हैं वो अपने अपने स्पाउज के साथ, कोई एक पर्सन अपने स्पाउज के साथ हैंडशेक्स नहीं करता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि अगर एन पर्सन है, टू एन पर्सन है सॉरी, तो उनमें से एन हमारे क्या होंगे, एन हमारे मैरिड कपल है, मतलब एन स्पाउस है, ठीक है। तो टू एन सी टू जो हमारा टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक्स था उसमें से अगर मैं एन को माइनस कर दूं, ठीक है, तो एन, एन हमारे जो स्पाउस हैं वो आपस में हैंडशेक तो नहीं करने वाले, तो एन को मैं माइनस करूंगा, तो ये टोटल क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक्स, ठीक है। तो ये हमारा आ गया total number of handshakes when condition क्या होगा, when no spouse handshakes with each other, ठीक है। तो आपस में जब ये क्या हो गया कंडीशन, आपस में जब कोई भी स्पाउस हैंडशेक्स नहीं कर रहा तो ये टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक्स निकल गया, ठीक है। अब देखो ये यही हमारा दिया हुआ है किसके इक्वल, एफ एन के इक्वल, ठीक है। तो एफ एन हमारा क्या हो जाएगा, two N C two minus N, ठीक है। इसको जब मैं सॉल्व करूं तो ये हो गया two N into two N minus one upon two, two N C two को मैं ऐसे लिख सकता हूँ और ये माइनस एन पहले से था, ठीक है। अब जब मैं टू से टू कैंसिल करूँगा तो यहाँ से टू से टू कैंसिल, तो क्या आ गया, ये देखो n into two N minus one और माइनस एन, ठीक है। तो अगर मैं एन कॉमन ले लूँ तो ये क्या लिखा हुआ है, एन अंदर में बचेगा टू एन माइनस वन और यहाँ बचेगा माइनस वन, ठीक है? तो ये लिखा हुआ है n into two n minus two. अब टू भी कॉमन ले लो, ठीक है? तो टू कॉमन ले लेता हूँ तो टू कॉमन लिया तो अंदर बचा एन माइनस वन तो ये हमारा एफ़ एन आ चुका है, ओके? अब देखो, हमें क्वेश्चन में क्या बोला है कि एफ़ एन नहीं, हमें इस सीरीज़ का सम बताना है। सीरीज़ हमारी क्या है? सीरीज़ हमारी है, देखो यहाँ पे मैं सीरीज़ लिखता हूँ तो summation n equal to four से लेके इनफानाइट है, ठीक है? और ये है वन बाई एफ़ एन हमें निकालना है, ठीक है? सबसे पहले इसको निकाल लो, फिर इसका इन्वर्स निकाल लेंगे, ठीक है? तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए यहाँ पे देखो हमारा क्या हो जाएगा, summation n equal to four से infinite one by f n, one by f n का मतलब क्या हो जाएगा, one by two times n into n minus one हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो इसको मैं लिख सकता हूँ summation n equal to four से लेके इनफानाइट, ठीक है? वन बाई टू को बाहर ले लो, तो ये अंदर क्या लिखा हुआ है, one upon n into n minus one लिखा हुआ है, ठीक है? अब देखो इसको मैं जब सॉल्व करूंगा तो ये क्या आ जाएगा, in summation n equal to four से लेके इनफानाइट, ठीक है? और ये वन बाई टू तो मेरा एज इट इज़ बाहर ही रहेगा, ठीक है? तो वन बाई टू को मैं बाहर कर लेता हूँ और ये क्या हो जाएगा, समेशन, ठीक है? ये हो जाएगा वन अपॉन, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ स्प्लिट करके, one upon n minus one, ठीक है, और माइनस वन अपॉन एन लिख सकता हूँ। देखो नीचे एलसीएम लो तो नीचे क्या आ जाएगा, n minus one into n जो कि है नीचे, ठीक है, ऊपर में क्या आ गया, n minus minus n minus plus one आ जाएगा। यहाँ पे क्या आएगा ऊपर में, देखो ऊपर में आ रहा है एन इंटू एन माइनस, यहाँ पे एन माइनस वन आ रहा, तो ये सॉल्व करो तो ये आ जाएगा n minus n plus one, तो एन से एन कैंसिल, सिर्फ वन बचा तो ऊपर में वन ही है, ठीक है। तो अपन इसको स्प्लिट करके ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखो इसके बाद अगर मैं सीरीज को सॉल्व करने जाऊँ तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टू तो मेरा बाहर, ठीक है, एन का वैल्यू जब फोर रखूंगा तो फोर रखो यहाँ पे तो क्या बनेगा ये वन बाई थ्री बनेगा, ठीक है, और ये वन बाई फोर बनेगा, ओके। फिर प्लस में क्या हो जाएगा, जब एन का वैल्यू फाइव रखूंगा तो one by five minus one that is one by four, ठीक है, और ये माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे वन बाई फाइव, फिर प्लस करो, अब सिक्स रखो एन का वैल्यू तो ये हो जाएगा one by five minus one by six, similarly ऐसे चलते रहेगा, ठीक है, और आगे कहाँ तक जाएगा, ये इनफाइनाइट तक जाएगा, ठीक है। तो इनफाइनाइट तक हमारा सीरीज का सम है तो ये इनफाइनाइट तक जाएगा। देखो एक ट्रेंड यहाँ पे बन रहा है क्या, कि ये सेकेंड वाले से थर्ड कटा, ठीक है, फिर उसके बाद फोर्थ वाले से फिफ्थ वाला टर्म कटा, फिर सिक्स वाले से आगे वाला टर्म कटेगा, सिमिलरली लास्ट वाले से पहला वाला टर्म कटा, उसके जस्ट पहले वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, मतलब सारे टर्म यहाँ पे कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ क्या बचेगा वन बाई टू तो मेरा पहले से था, सिर्फ फर्स्ट टर्म बचेगा that is one by three, ठीक है। तो ये हमारी क्या आ गई वैल्यू वन बाई सिक्स के इक्वल, ठीक है। तो ये हमारी वैल्यू आई है इसकी, ठीक है, समेशन ऑफ, समेशन ऑफ मैं यहाँ पे लिखूँ तो summation of n equal to four से लेके infinite one by f n की वैल्यू आ गई, ठीक है। लेकिन हमें पूछा क्या था क्वेश्चन में कि इसका इन्वर्स बताओ, ठीक है, that is summation of n equal to four से लेके infinite one by f n का इन्वर्स बताओ।
ठीक है? तो इसका इनवर्स का मतलब क्या हो जाएगा? वन बाई सिक्स का इनवर्स, ठीक है? तो वन बाई सिक्स का इनवर्स क्या हो जाएगा? सिक्स के इक्वल, ठीक है? तो यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा, ठीक है? तो यही हमारा सिक्स आंसर है। Thanks.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।